जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज है गुरु पुष्य नक्षत्र और गुरु पुष्य नक्षत्र अपने आप में एक बहुत बड़ा नक्षत्र होता है। इसमें अनेकों शुभ कार्य किए जाते हैं। आज आप अपनी कॉपी पे नोट कर लें। वैसे पहले हमारे पुराने दर्शकों को सभी को मालूम होगा, लेकिन कुछ और भी इसकी विशेषताएं हैं, आज आप सब जानें और उन्हें नोट कर लेना। आइए पहले आज का हम पंचांग देखें। 25 मई सन 2023, दिन बृहस्पतिवार, संवत 2080, ज्येष्ठ मास, शुक्ल पक्ष, तिथि आज षष्ठी है, नक्षत्र पुष्य है, राहु काल डेढ़ से तीन है, दिशा शूल दक्षिण दिशा है। अब पुष्य नक्षत्र क्या होता है, नए दर्शक समझ लें। गुरुवार का दिन हो यानी कि थर्सडे हो और थर्सडे के दिन पुष्य नक्षत्र आ जाए तो उसे हम गुरु पुष्य कहते हैं। हमारे 27 नक्षत्र होते हैं। ऐसे ही संडे के दिन, रविवार के दिन पुष्य नक्षत्र आ जाए वो रवि पुष्य नक्षत्र कहलाता है। और बृहस्पतिवार के दिन यानी कि गुरुवार के दिन पुष्य नक्षत्र आ जाए तो वो गुरु पुष्य नक्षत्र कहलाता है। अब आज के दिन आप क्या कर सकते हैं, जैसे बच्चों की विद्या आरंभ कराने का दिन आज का बहुत अच्छा होता है। गुरुवार है, ऊपर से पुष्य नक्षत्र है, बड़ा शुभ दिन होता है। किसी भी नए काम को करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अब जैसे आप बहुत दिन से ये सोच रहे हैं कि हम पूजा नहीं कर पा रहे हैं, हम पूजा नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा बहुत साधकों का सवाल होता है। अंदर से आपके मन होता है कि हम पूजा करें, भक्ति भाव जगाएं, लेकिन किसी भी कारणवश वो भक्ति भाव जाग नहीं पाता है। तो आज का दिन बड़ा श्रेष्ठ है। अभी आप ये सुबह के समय हमारा कार्यक्रम सुन रहे हैं या किसी भी समय आप सुन रहे हैं, तो अब ध्यान रखना, आज शाम से प्रयास करें, भगवान विष्णु का स्मरण करें, जगदम्बा का स्मरण करें और जगदम्बा और भगवान विष्णु का षोडशोपचार पूजन करके या पंचोपचार पूजन करके आज के दिन आप भगवान का आशीर्वाद लें और चाहे 10 मिनट से ही शुरू करें, आज के दिन से आप पुनः अपनी पूजा को प्रारंभ कर दें। दूसरी बात, आज के दिन बिल्व वृक्ष की जड़ पहनना बहुत शुभ होता है, केले की जड़ पहनना बहुत शुभ होता है। और हमारे तो जितने भी पुराने साधक हैं करीब करीब सब केले की जड़ पहने हुए हैं, है ना। तो अब आज के दिन वो क्या कर सकते हैं, गले से उसको उतार करके धूप दीप दे सकते हैं किसी भी समय, पूरा दिन के हिसाब से आप कर सकते हैं। हालांकि जो गुरु पुष्य नक्षत्र है वो शाम को पाँच बजकर के अड़तालीस मिनट तक है आज।
काफ़ी समय है, शाम तक का पूरा समय है, तो किसी भी समय उसको गले से उतार के पानी से धो लें, रिचार्ज हो जाएगा। पानी से धो लें, धूप दीप दे करके हल्का सा हल्दी का तिलक लगा करके, चाहे आपने केले की जड़ पहनी है, चाहे आपने उसकी बिल्व वृक्ष की जड़ पहनी है। अब इसमें फ़र्क क्या रखना है, सबको धूप दीप दे करके हल्दी का तिलक लगा लें। और यदि केले की जड़ पहनी है, ओम गुरुवे नमः, ओम गुरुवे नमः, या बीजात्मक मंत्र ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः, इस मंत्र को जप लें। एक दो मिनट या पाँच मिनट एक माला कर लें और फिर पुनः उसको धारण करें, रिचार्ज हो जाएगा। आपने पुखराज पहना हुआ है, आपने सुनहला पहना हुआ है, यानी कि आपने टोपाज पहना है, आपने येलो सफ़ायर पहना है, उसको भी ऐसे ही करें, हल्दी के पानी से धो लें, फिर शुद्ध जल से धो लें पुखराज की अंगूठी कोई पूरी को, और धूप दीप दे करके ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः उसको पहने, तो आपका पहना हुआ कोई भी यंत्र, कवच, अंगूठी वो रिचार्ज होगी, उसमें पावर आएगी, लाभ मिलेगा, शुद्धिकरण भी हो जाएगा। कई बार हम भूल से गलत स्थानों पर ले जाते हैं तो वो चीज़ की भी शुद्धि हो जाएगी। अगर आपने बेल की जड़ पहनी हुई है तब मंत्र चेंज हो जाएगा, क्या? ओम ह्रीम सूर्याय नमः या केवल सूर्याय नमः जप करके आप तो उसको धूप दीप दे करके पुनः गले में पहन लें। और यदि आपने माणिक्य पहना हुआ है या तांबे की या अष्ट धातु की कोई अंगूठी आपने पहनी हुई है तो आज का दिन उन सबको रिचार्ज करने का बड़ा अच्छा दिन है। सूर्य छिपने से पहले पहले तक ही पूरे ये नक्षत्र है और सूर्य छिपने से पहले पहले तक ही आपको ये विधि करनी है। उस अंगूठी को शुद्ध जल में थोड़ी देर डाल दें, फिर उसमें हल्का सा सिंदूर लगा करके या कच्चे दूध से धो करके, पोंछ करके, कपड़े से पूछ करके, धूप दीप दे करके, सूर्य भगवान का स्मरण करके, और यदि मंगल से संबंधित कोई अंगूठी पहनी है, मूंगा पहना है, तांबा पहना है या तांबे का कड़ा पहना है, तो वो भी आप मंगल में मंगल का मंत्र जपेंगे। बस आपको कोई भी मंत्र याद नहीं है तो इतना ध्यान रखना है, मंगल में ओम मंगलाय नमः बोल लें दो चार पाँच मिनट, सूर्य में ओम सूर्याय नमः बोल लें, गुरु में ओम गुरुवे नमः बोल लें। ठीक है, आप ये तीन चीज़ों के लिए बड़ा अच्छा खास दिन है। अदरवाइज इसमें ध्यान रखें, गोमेद की अंगूठी का शुद्धिकरण आज नहीं हो सकता, शनि की अंगूठी का शुद्धिकरण आज नहीं हो सकता, बाकी ये पन्ने का कर सकते हैं, मोती का कर सकते हैं, किसी भी यंत्र का कर सकते हैं। एक चीज़ और बहुत अच्छी, करीब करीब सभी के घरों में शंख है, है ना, सबके घर में शंख होते हैं। तो आज के दिन शंख को शुद्ध जल से धो करके तिलक लगावें, धूप दीप करें। यदि बजाने वाला शंख है तो कुछ पल उसे बजाएं। कई बार हम रख तो लेते हैं बजाने वाला, लेकिन बजाते नहीं हैं। कभी मन आया, कुछ ऐसा हुआ तो बजा लिया, लेकिन आज के दिन शंख को बजाना भी बड़ा शुभ होता है। भगवान विष्णु का शंख है।
और यदि दक्षिणावर्ती शंख है तो आज के दिन उस शंख को भी धो पूछ करके अच्छे से उस पर तिलक लगा करके उसमें जल भर के पूरे घर में जल का छींटा मारे। लक्ष्मी गणेश मेटल के हैं या कोई भी मूर्ति मेटल की है, उसे भी ऐसे ही शुद्ध जल से, दूध से, शहद आदि से भी स्नान करा करके, फिर शुद्ध जल से स्नान करा करके, और यदि शिवलिंग है सेम उसी प्रकार से स्नान करा करके उनको धूप दीप दे करके यथास्थान पर फूल आदि चढ़ा करके प्रणाम कर लें। और प्रणाम करने के बाद जो उनसे संबंधित आप मंत्र पढ़ते हैं, लक्ष्मी जी से संबंधित या विष्णु जी से संबंधित या कृष्ण जी से संबंधित, लड्डू गोपाल भी सबके घर में होते हैं, तो आज के दिन लड्डू गोपाल को भी शुद्ध जल से आदि से स्नान करा करके उनका पंचोपचार पूजन करके ये समझ लो कि कोई भी अशुद्धि अगर हमसे कुछ रह गई हो तो आज के दिन वो सब शुद्ध हो जाता है और पुनः रूप से आपकी पूजा भक्ति अच्छे रूप से प्रारंभ हो जाती है। ठीक है, तो ऐसे ही कोई मेटल की मूर्ति है, कुछ भी है, उनको भी ऐसे कर सकते हैं। और जिस देवी देवता से संबंध वो रखते हैं, यानी कि संबंधित वो मूर्तियां हैं, उन्हीं मंत्रों को आप पढ़ लें। तो बस आज का दिन बड़ा अच्छा है, शाम तक का आपके पास समय है, मौका हाथ से मत जाने देना। और शायद कुछ ये बातें आज आपको बहुत लोगों को पहली बार पता लगी होंगी। और एक बात और अपने सभी साधकों से कह दूं कि जब जब गुरु पुष्य नक्षत्र आता है तब तब आप अपनी धातु की मूर्तियां, चांदी की मूर्तियां, पहने हुए रतन इसी प्रकार के शुद्ध कर लिया करें। आप देखना, जैसे एक बैटरी चार्ज हो जाती है मोबाइल की, घर की बैटरी, वैसे आपको लगेगा कि आपके रत्नों में एक और आ गई है, एक पावर आ गई है। ऐसे आप जब मूर्तियों को अच्छे से स्नान करा करके पुनः स्थापित करेंगे, आपको लगेगा एक मन आपका भी निर्मल हुआ है और एक पूजा पाठ का एक अलग ही आनंद आने लगा है। बस आप करिएगा। और बाकी जिनको नहीं मालूम वहाँ तक इस प्रकार की वीडियो हमारी शेयर कीजिए आप, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पता लग सके। बाकी अगला महीना जून का है, जून महीने में राशियों का परिवर्तन, वो हमने सभी के उपाय बता दिए हैं। आप भले उन, हमने चार उपाय बताए, एक कर लिया करो, कुछ ना कुछ कर लिया करो उसमें से। आगे शुक्र तीस तारीख को परिवर्तित हो जाएंगे, तीस मई को, तो शुक्र भाई बहुत बड़े ग्रह हैं, उनके भी एक दो छोटे छोटे उपाय बता दूंगा, वो भी आप करने का प्रयास कर लिए गए। एक दो साल ऐसी मेहनत कर लो, फिर उसके बाद अपने इष्ट मंत्र पर पूरा जोर लगाना। इष्ट मंत्र पर तो खैर हमेशा जोर लगाना चाहिए, लेकिन ग्रहों में एक बार इस प्रकार की पावर ले आइए, छोटे छोटे उपाय करके, फिर चाहे पूरी ज़िंदगी कुछ मत करना। दो चार साल ऐसी मेहनत कर लो मेरे साध को, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और अवश्य लाभ मिलेगा। आइए, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। बहुत प्यारा दिन है, जुड़ते हैं भगवान श्री विष्णु से।
ॐ न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, विष्णु जी का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, जैसे आज की हमने बात बताई कि रिचार्ज हो जाती हैं बहुत सारी चीज़ें, ऐसे ही 18 जून को जो विशेष रुद्राभिषेक पूजन है, पार्थिव शिवलिंग का पूजन है, आप मानना ना मानना, आप जब जो लोग वहाँ आएंगे आपकी भक्ति रिचार्ज हो जाएगी, आपकी शक्ति अंदर निहित जो आपकी शक्ति है वो सुचारू रूप से काम करने लगेगी, आपका पितृदोष का शमन होगा, आपके पितृ संतुष्ट होंगे और आपको और भी नाना भांति के लाभ प्राप्त होंगे। और हमने जैसे कि कहा भी था कल परसों में भी, आगे आगे हम संस्थान की तरफ से कुछ लाइव पूजन, छोटे छोटे लाइव पूजन वो हम करवाना शुरू करेंगे। अभी पूरी व्यवस्था बना रहे हैं, तो आपको उसमें एक फ़ायदा बहुत बड़ा ही हो जाएगा। एक तो कुछ छोटे छोटे पूजन आप करना सीख जाएंगे और एक अपने घर में बैठ कर ही करेंगे, कहीं आना जाना नहीं पड़ेगा, तो आपको और भी आनंद आएगा। ठीक है, हमारी भावना सिर्फ ये है कि किसी भी तरीके से हम बहुत बलवान बने, शक्तिवान बने, वैभवमान बने, हमारी जितनी भी समस्याएं हैं जगदम्बा की कृपा से दूर हो जाए। हमारी ये इसके पीछे भावना है। और वही है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, कि विश्व का कल्याण हो, है ना। तो आप सब इसका भागीदार बने, अधिक से अधिक लोगों को हमारे इस प्रकार के वक्तव्य से जोड़ने का आप लोग प्रयास करें। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
मेरी बार बार आंखों की नाड़ी फट जाती थी, तो डॉक्टर ने मेरे को बोला कि ये क्या कैसे हो गया। मेरे तीस साल की प्रैक्टिस में कभी भी इस आंख की रोशनी चली गई थी, तो वो मेरी मैं मंत्र करती थी, आपने मेरे को बताया था, तो उस मंत्र से मेरी रोशनी वापस आ गई। मेरे को काला मोतियाबिंद है, तो हाँ अब ठीक है, इस रोशनी आंख में आ गई। तो वो मैं वो बोले कि मैं बड़ा हैरान हूँ कि रोशनी ये वापस आ कैसे गई, तो आपकी कृपा से आई।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।